सिर्फ एक बार लगाया, बाल जमीन तक लंबे हो गए, बिना मेहनत के, बिना पैसे के। विश्वास ना हो तो खुद देख लें। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है यहाँ पर हनी, यानी कि शहद। जी हाँ दोस्तों, आपको बिल्कुल ये सोचने की जरूरत नहीं है कि बालों पर शहद का यूज कैसे करें। बालों पर शहद लगाने से कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, बिल्कुल नहीं होगी दोस्तों, क्योंकि ये सभी को पता है कि शहद एक ऐसी औषधि है जो कई हजारों सालों तक खराब नहीं होती है और अगर इसका यूज़ सही तरीके से किया जाए तो आपके शरीर के साथ साथ आपके बालों के लिए भी बहुत ही लाभकारी होगी। कम लोग ही जानते हैं, इसलिए आज आपको हम जरूर बताएंगे इसे यूज कैसे करना है अपने बालों पर और इससे अपने बालों पर जितने बेनिफिट्स हो सकते हैं कैसे लिए जाएं और बालों की Growth को तेज कैसे किया जाए। दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि शहद में एंटीबैक्टीरियल, एंटीसेप्टिक, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एलिमेंट्री गुण पाए जाते हैं जो बालों में नई जान डालने का काम करते हैं। आपको केवल एक चम्मच हनी लेना है, एक चम्मच हनी काफ़ी होगा आपके बालों पर लगाने के लिए। तरीका बहुत ही आसान है, बताएंगे जैसे आपको हम आगे वीडियो में उसी तरह से आपके बालों पर लगाना है। पूरे बालों पर आपको लगाना भी नहीं है, बहुत ही सीक्रेट नुस्खा है, इसे आप ट्राई जरूर करिएगा अपने बालों पर अगर आपको बालों से जुड़ी समस्या है तो। जी हाँ, और इसके साथ हमें कुछ और चीज़ों को ऐड करना होगा ताकि बालों पर आप जब इसे लगाएं तो आपके बालों की Growth तेज़ी से हो सके। नेक्स्ट हमने लिया है यहाँ पर विटामिन ई कैप्सूल। बहुत से लोग कमेंट में पूछते हैं सर विटामिन ई कैप्सूल कहाँ मिलता है, तो आपको बता दें कि मेडिकल शॉप पे आसानी से मिल जाएगा या फिर ऑनलाइन भी आप इसे परचेज कर सकती हैं बालों पर लगाने के लिए, बालों पर यूज करने के लिए। बहुत से लोग तो इसका यूज फेस पर भी करते हैं दोस्तों, क्योंकि इसमें जो गुण पाए जाते हैं वो बहुत ही कम चीज़ों में पाए जाते हैं। जब आप इसे यूज करेंगे अपने बालों पर तो विश्वास मानिए आपके बालों की Growth कई गुना होने वाली है। लेकिन तरीके से, जैसे जैसे आपको हम बता रहे हैं उसी तरीके से आपको अपने बालों पर इसका यूज करना है। बालों की Growth के लिए, बाल आपके अगर डैमेज हो रहे हैं, हेयर फॉल को कंट्रोल करने के लिए, और साथ ही साथ अगर आपके बालों में रूसी जैसी समस्या भी है तो इस समस्या को दूर करने में भी बहुत ही कारगर है ये नुस्खा। आपको इसमें कट कर लेना है इसको, इस कैप्सूल को, और उसके बाद इसके अंदर का जो जेल है, इसके अंदर का जो ऑयल है उसे आपको निकाल लेना है। और जो हमने हनी रखा है, हनी जो कटोरी में हमने निकाल कर रखा है, उसमें आपको इसे डाल देना है। डालकर इसे अच्छे से फेंट के मिला लेना है दोस्तों। ध्यान रखना है जिस तरीके से आपको हम बता रहे हैं इस नुस्खे को उसी तरीके से आप यूज करिएगा, तभी ये कारगर होगा। नेक्स्ट आपको लेना है नारियल तेल। दोस्तों नारियल तेल पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इस तेल का यूज तो लोग खाने में करते हैं, स्किन के लिए करते हैं। स्किन के लिए तो ये रामबाण है। अगर खुजली की समस्या है किसी के शरीर पर या फिर फोड़े फुंसी होते हैं तो नारियल तेल बहुत ही तेज़ी से काम करता है। ऐसी सब समस्याओं को दूर करने के साथ साथ अगर आप इसका यूज तरीके से अपने बाल पर करती हैं, जिस तरीके से के जो तरीका आपको हम बता रहे हैं उस तरीके से करती हैं, तो आपके बालों की Growth भी बहुत ही अच्छी होगी। बाल शाइनी होंगे, मुलायम होंगे, साथ ही साथ बालों के झड़ने की समस्या भी खत्म होगी। हमने यहाँ पर एक चम्मच नारियल तेल लिया है दोस्तों।
आप अपने बालों के अनुसार नारियल तेल को लीजिएगा, क्योंकि अगर आपके बालों की लेंथ ज़्यादा है, बालों की मोटाई ज़्यादा है तो नॉर्मल सी बात है ऑयल ज़्यादा लगेगा। जिस दिन आपको ऑयल करना हो, अपने बालों को ऑयल लगाना हो, उसी दिन आप इस नुस्खे को यूज करिएगा, ज़्यादा बेनिफिट्स होगा। उसके बाद आपको इसको अच्छे से मिला लेना है, खूब अच्छे से आपको इसको फेंट के हनी में और विटामिन ई कैप्सूल जेल में आपको अच्छे से मिला लेना है। अब हमारा नुस्खा बिल्कुल बनकर रेडी है, तो चलिए अब जान लेते हैं इसे लगाना कैसे है, यूज कैसे करना है अपने बालों पर। लेकिन दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिले तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और कमेंट में जरूर बताएं कि वीडियो कैसी लगी। इस नुस्खे को केवल सप्ताह में आपको दो से तीन दिन यूज करना है और वो भी नहाने से 10 से 15 मिनट पहले ही अपने बालों पर लगाना है। ध्यान रखना है, पूरे बालों पर लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको केवल स्कैल्प पर अपने अंगुलियों के पोर से हल्के हल्के मसाज कर लीजिए। और अगर अपने बालों पर लगाना चाहती है तो लगा सकती हैं, ऑयल ज़्यादा डालकर आप यूज कर सकती हैं। ऑयल अगर आप ज़्यादा नहीं डाल रही हैं, एक चम्मच दो चम्मच डाल के भी अपने स्कैल्प पर तब अपने लगाइएगा अच्छे से, और अंगुलियों के हल्के पोर से हल्के हल्के रगड़ करके मसाज करिएगा। अगर रूसी जैसी समस्या है तो वो समस्या भी खत्म हो जाएगी। फिर अपने बालों को नॉर्मल शैम्पू से वॉश कर लीजिएगा, जिस शैम्पू से आप बालों को वॉश करती हो। तो बालों पर यूज करिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके बालों पर कितना और कैसे फ़र्क पड़ा।